हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब लोग आसा करता हूं अच्छे हो गए तहीं कुछ अलग-अलग एक्जाम ऐसे सीजियल 2020 टियर टू टियर थ्री को लिए कुछ अपडेट हैं सेलेक्शन पोस्ट फेज नाइन के एक्जाम को लिए कुछ अपडेट है कि क्या चीज़ें हो सकती है सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं काफी कुछ आपको जानने सीखने को मलेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो यह अभी आप देखेंगे कि स्सीजेट दोजार बीस के टीर टू के जो अलग अलग जो रिजन है अलग अलग उनकी वेबसाइट पर रिजन का आगया है और अभी अभी आज साम को एंपर रिजन का भी आगया था और जैसे यह अपडेट आते रहते हैं जो भी एडिमिन का इस्टेटर से मिल जाओंगा लिए प्रिजन में अधार अब आप देखता रहा है अब आपने अलग आगले वह तो यह जरूर कर लिजेगा आपको विल्कुल रहना अब बात आती है जी बहुत एक इंपटेंट अपडेट आया नोटिस आया अभी अभी आसाम कोई थोड़ी दिर पहले ही एससी ने नोटिस जाला सेलेक्शन पोस्ट फेज नाइन का जो दो जारी एक किसका एक्जाम है उसके रिगाड़े इन्होंने बोला कि जनरल एलेक्शन के जो लेजिस्टिलेटिव एसेंबली अलग-अलग विधान पंजाब इन तीन राज्यों में जिनका भी सेलेक्शन पोस्ट का एक्जाम था इनको पोस्ट पॉस्ट कर दिया जल्दी आपको बता दी जाएंगी और साथ में अलग से बात बताई है कि बाकी और भी जितने भी स्टेट्स हैं उन समय दो फेबरेरी से दस फेबरेरी तक ज जिन्हों ने भी एक्जाम सेंटर अपना उत्तर प्रदेश उत्तरा खंड्या पंजाब ऑफ्ट किया था उनके एक्जाम पोस्ट पूरे देश के एक्जाम होंगे इनकी नई फ्रेश बाद में अलर्ट कर दी जाएंगी और इसके साथ में जो कुश्चन अराइज होता है कि आप देखेंगे कि दो फेवरेरी से दस फेवरेरी तक अब सीजियल टियर थी जो है वो 6 फेवरेरी को है चुनाब तो अब उसमें भी हैं यहां पर देखा जैनल सवाल है और यह बच्चे बहुत पूछ भी रहे हैं मुझे बहुत डिम आये कि यह इसका क्या किया जाए क्य तो एक एसे लेंगे और इसका भाई सीधा सीधा साइनसर यह है कि SSC कि माया SSC ही जाने SSC क्या करती है कैसे करती है क्या उनके लौजिक होते हैं क्या वह होते बस ओं ब्ल्रहें कि समझ समझ से पर हैं कि आगर यह दो से दस February तक आप इन तीन स्टेट्स में इसके एक्जाम नहीं ले पारे तो यह कैसे ले और यह ले पारे तो फिर यह क्यों ले पारे यह समझ से परे हैं कि इन्होंने सेलेक्शन पोस्ट का पोस्पोन कराया है उन्तीन स्टेट्स में यूपी पंजाब और उत्राखंड में लेकिन टीर थ्री नहीं कि अगर करना होता तो तीए ठीड नोटेस यह आज चुका होता और यह डाल चुके होते तीगा यह फिर अफिर नोटेस आएगा तो बता देंगे बार मुझे नहीं लगता कि तीन स्टेट्स का करेंगे और करेंगे निए तीर थ्री में बहुत जाद बच्चे वैसे भी नहीं हो यह जैसे हैं फेब्रेट को बाके औल ओवर इंडिया वैसे ही होगा इन तीन राज्यों में भी होगा वैसे यह थोड़ा से समय से पर आप यह से भी है यह यह वाई अब यह जाने एससी की राम बाया जाने बाई क्या करते हैं करते प्रफिरा लिए इसके लाबा एक जो कुछ कशों की qui के क्या होगा जाइन करता है वैं चीजें हैं फिर लोग बार झाल लगते हैं वह अच्छे लगता दूसरी बात यह है कि इस का butcher 2 पोस्ट्र班 होने वाली जो बात वात ही कि क्या हो होगा उसमें नहीं लगता कि वह को चुनाव आपके हो जा रहे हैं जो टिपिकल चुनाव है जाहत और रज्जों में कुछ यूपी के चुनाव को छोड़ दें दो हाला कि 20 फैब को पंजाब में चुनाव होने वह 20 फैब को होंगे जो पहले सारे उनके एक्जाम 14-18 फैबरेडी के बीच में लेंगे तो 14-18 फैबरेडी के बीच में ही आपके सारे एक्जाम होंगे और cglk भी आपके टीर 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 त्री ऑन टाइम पे ही होंगे हालांके देखो सभी मेंटर्स ने बोला था इंक्लुडिंग में भी मैंने भी कि हाँ जो जिसे आफ से कोबीट केसिस आ रहे थे जिससास से रहे होए से की बहुत जाधा तेजी से लाइन लगे ती यह मैं पिछली बार भी बहूत रहते हैं बहुत जल्दी एक्जाम पुस् दखते हैं बड़ देखो कोई भी सभी ने बोला सारे जितने मेंको किसी और ने बोला आया मैंने बोला कोई एक चीज जरूर है कोई आपका बुरा नहीं होगा Can यही चाहते हैं कि जादा हम कंट्रिबूट कर पाएं किसी और की सक्सेस की जरनी में हम कंट्रिबूट कर पाएं यह पक्सद होता बाकी जो भी है आप अच्छे से प्रिपेर करते रहो के लिए बाकी दस दिन बचे हैं अगर आज 17 तारीक देखो सब्सक्राइब करिएगा अब इन दस दिनों में नो से ग्यारे वाला जो एम सुबह मैथ का पेपर और दो से चार्ड जो आपका इंगलिस का पेपर होना इसके सब्सक्राइब के साब से एक एक मौक जरूर लगा ल क्यांकि बहुत ज़्यादा आपके मौरल उसकी इंपोर्टाइंस होती है आखरी दिनों में अगर मौराल डाउन हो गया तो बहुत खेल खराब हो जाता है और मौराल लप रहा तो बहुत आप अच्छा परफॉर्म कर आते हो इसलिए जरूरी है तो अच्छा से अपना तो मिलते हैं में नेक्स ट्रीटाम दोस्तों तो टाटा बाइबाई जैह हैंद